Hello students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस वीडियो में स्कंदगुप्त की विजय तथा उसके लोकोपकारी कार्यों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने स्कंदगुप्त का इतिहास, स्कंदगुप्त का शासन प्रबंध और चंद्रगुप्त सेकंड की विजय, समुद्रगुप्त के द्वारा चलाए गए सिक्के, इन सब बातों के बारे में हम पहले काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। अतः आप प्लेलिस्ट में जाके और गुप्त काल में इन चीज़ों के बारे में वीडियो देख सकते हैं। तो देखिएगा, यदि आपने YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करें ताकि आपको एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सूचनाएँ प्राप्त हो सके और आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं स्कंदगुप्त की विजय। स्कंदगुप्त की विजय। स्कंदगुप्त ने अपने पिता कुमारगुप्त प्रथम के काल में पुष्यमित्रों को परास्त कर अपनी वीरता का परिचय दे दिया था। राजा होने पर उसके समक्ष जो सबसे महत्वपूर्ण व कठिन समस्या थी वह थी हूणों के आक्रमण का सामना करना। हूण आक्रमण ने गुप्त साम्राज्य की जड़ें हिला दी थी। ठीक है, हूणों के बारे में भी हम आपको आगे वीडियो दिखाएंगे। हूणों का आक्रमण। हूणों का प्रथम आक्रमण स्कंदगुप्त के समय में हुआ था। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन बन रहा है कि हूणों का प्रथम आक्रमण किस शासक के समय हुआ था, वह आपका स्कंदगुप्त। इस आक्रमण का नेता खुशनेवाज था, जिसने ईरान के ससानी शासकों को दबाने के बाद भारत पर आक्रमण किया। यह युद्ध बड़ा भयंकर था। उसकी भयंकरता का संकेत भीतरी स्तंभ लेख में हुआ है, जिसके अनुसार हूणों के साथ युद्ध क्षेत्र में उतरने पर उसकी भुजाओं के प्रताप से पृथ्वी कांप गई तथा भीषण आवर्त अर्थात बवंडर उठ खड़ा हुआ था। इस युद्ध में स्कंदगुप्त ने हूणों को बुरी तरह से परास्त किया तथा भारत से बाहर खदेड़ दिया था। ठीक है, इस युद्ध का प्रमाण स्कंदगुप्त के जूनागढ अभिलेख से मिलता है, जिसमें हूणों को मल्लेच्छ कहा गया है। मल्लेच्छ देश से तात्पर्य गंधार से है, जहां पराजित होने के बाद हूण नरेश ने शरण ली थी। चंद्रगोमिन ने अपने व्याकरण में एक सूत्र लिखा है, जटों अर्थात गुप्तों ने हूणों को जीता। यहाँ इस पंक्ति का अर्थ स्कंदगुप्त की हूण विजय से है। सोमदेव के कथा सरित सागर में उल्लेख मिलता है कि उज्जैनी के राजा महेंद्रादित्य के पुत्र विक्रमादित्य ने मल्लेच्छों को जीता था। यहाँ भी स्कंदगुप्त की ओर ही संकेत है, जो कुमारगुप्त महेंद्रादित्य का पुत्र था। मल्लेच्छों से तात्पर्य हूणों से ही है। ठीक है, अन्य विजय। जूनागढ़ अभिलेख में कहा गया है कि स्कंदगुप्त की गरुड़ ध्वजांकित राजाज्ञा नाग रूपी उन राजाओं का मर्दन करने वाली थी जो मान और दर्प से अपने फन उठाए रहते थे।
इस आधार पर फ्लीट ने निष्कर्ष निकाला है कि स्कंदगुप्त के ने नागवंशीय राजाओं को पराजित किया था, परंतु इस संबंध में हम निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कह सकते। लगता है कि इस कथन का संकेत पुष्यमित्रों तथा हूणों के लिए था। स्कंदगुप्त की प्रारंभिक उलझनों का लाभ उठाकर दक्षिण से वाकाटकों ने भी उसके राज्यों पर आक्रमण किया तथा कुछ समय के लिए मालवा पर अधिकार कर लिया। वाकाटक नरेश नरेंद्र सेन को बालाघाट बालाघाट लेख में कोसल मेकल मालवा का शासक बताया गया है, किंतु स्कंदगुप्त ने शीघ्र इस देश के ऊपर अपना अधिकार सुदृढ़ कर लिया था तथा जीवन पर्यंत उसका शासक बना रहा। वाकाटक उसे हा, कोई हानि नहीं पहुँचा सके। स्कंदगुप्त के लोकोपकारिता के कार्य देखिए, हमने पहले पढ़ा स्कंदगुप्त की विजय, जो जिनमें सबसे महत्वपूर्ण है हूणों पर विजय, ठीक है। अब आता है स्कंदगुप्त को लोकोपकारिता के कार्य, उसने क्या क्या कार्य किए थे जनता के लिए। स्कंदगुप्त एक लोकोपकारी शासक था जिसने अपनी प्रजा के सुख दुख की हमेशा चिंता रहती थी। वह दीन दुखियों के प्रति दयावान था। प्रांतों में उसके राज्यपाल भी लोकोपकारी कार्यों में संलग्न रहते थे। जूनागढ अभिलेख से पता चलता है कि स्कंदगुप्त के शासनकाल में भारी वर्षा के कारण ऐतिहासिक सुदर्शन झील का बाँध टूट गया था। क्षण भर के लिए वह रमणीय झील संपूर्ण लोक के लिए दुर्दर्शन यानी भयावह आकृति वाली बन गई थी। इसे प्रजा को महान कष्ट होने लगा। इस कष्ट के निवारण के लिए सुराष्ट्र प्रांत के राज्यपाल पर्णदत्त के पुत्र चक्रपालित ने, जो गिरनार नगर का नगरपति था, दो माह के भीतर ही अतुल धन का व्यय करके पत्थरों की जड़ाई द्वारा उस झील के बाँध का पुनर्निर्माण करवा दिया। लेख के अनुसार ये बाँध सौ हाथ लंबा तथा अड़सठ आठ चौड़ा था। इससे प्रजा के सुख की सांस ली गई थी, ठीक है। यहाँ उल्लेखनीय बात यह है कि सुदर्शन झील का निर्माण प्रथम मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त के सुराष्ट्र प्रांत के राज्यपाल पुष्यगुप्त वैश्य ने पश्चिमी भारत में सिंचाई की सुविधा के लिए करवाया था। अशोक के राष्ट्रीय यवन जातीय सुसास्य तुषास्य ने उस झील पर बाँध का निर्माण करवाया था। यह बाँध प्रथम बार शकमहाक्षत्रप रुद्रदामन, जिसने 130 से 150 ईस्वी तक शासन किया था, के समय टूट गया, जिसका पुनर्निर्माण उसने अतुल धन व्यय करके अपने राज्यपाल सुविशाख के निर्देशन में करवाया था। देखिएगा, कई बार इस पैराग्राफ में से आपको क्वेश्चन मिलेंगे एग्जाम की दृष्टि से, तो इसको आप अच्छे से देखिएगा। स्कंदगुप्त का धर्म एवं धार्मिक नीति। स्कंदगुप्त एक धर्मनिष्ठ वैष्णव था तथा उसकी उपाधि परम भागवत की थी। उसने भीतरी में भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित करवाई थी। गिरनार में चक्रपालित ने भी सुदर्शन झील के तट पर विष्णु की मूर्ति स्थापित करवाई थी।
स्कंदगुप्त का मूल्यांकन देखिएगा। स्कंदगुप्त एक वीर योद्धा था। उसने पुष्यमित्रों, हूणों जैसी क्रूर विदेशी जातियों को भारत से बाहर खदेड़ा तथा गुप्त साम्राज्य को नष्ट होने से बचाया। जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों की दासता से देश को मुक्त किया तथा चंद्रगुप्त सेकंड ने विदेशी शकों की शक्ति का विनाश किया, वहीं स्कंदगुप्त ने अहंकारी हूणों के गर्व को चूर्ण कर दिया था। ठीक है, स्कंदगुप्त की मृत्यु के साथ ही गुप्त साम्राज्य विघटन एवं विभाजन की दिशा की ओर अग्रसर हुआ। तो देखिएगा, हमने वीडियो में पढ़ा है कि स्कंदगुप्त वो बहुत ही एक महान जो विजेताकारी तथा लोकोपकारी कार्य करने वाला योद्धा था और इसके बाद जो गुप्त साम्राज्य इसका विभाजन स्टार्ट हो जाता है और इन गुप्त स्कंदगुप्त के बाद के शासकों के बारे में हम आगे के वीडियो में आपको बताएंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।